स्टूडेंट, आज की क्लास में हम अध्ययन करेंगे पार्ट टू का। पार्ट वन में हमने परंपरागत ऊर्जा के साधन तक अध्ययन कर लिया था। इस क्लास में हम पढ़ेंगे गैर परंपरागत ऊर्जा के साधन और कुछ क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट करेंगे। तो चलिए पढ़ते हैं हम गैर परंपरागत साधन। अध्ययन करते हैं हम गैर परंपरागत साधनों का, ठीक है। तो ये हमारी जो भूगोल की क्लास है ये चैप्टर फाइव है और चैप्टर फाइव के बाद हमारा चैप्टर सिक्स होगा और चैप्टर सिक्स से जो हमारी भूगोल होगी वो भी कंप्लीट हो जाएगी। इतिहास हमारी कंप्लीट हो चुकी है, भूगोल हमारी दो तीन दिन में के अंदर ही कंप्लीट हो जाएगी। और आगे हम पढ़ेंगे अर्थशास्त्र, ठीक है। अर्थशास्त्र के बाद में हम सबसे पढ़ेंगे राजनीति, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम जल्दी से अपनी भूगोल कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए गैर परंपरागत ऊर्जा के साधन के बारे में बात करें तो देखिए जो ऊर्जा का बढ़ता प्रयोग है और बढ़ता उपभोग है, मतलब जिस तरह से ऊर्जा का प्रयोग किया जा रहा है और उसका उपभोग भी किया जा रहा है, तो उस तरह से अगर हम देखें तो कोयला, तेल, गैस जैसे जीवाश्मी ईंधनों पर अत्यधिक लोग निर्भर हो गए हैं, ठीक है। और इस तरह से उनको निर्भर भी कर दिया गया है। अतः हमें क्या करना चाहिए, तो हमें नवीकरण योग्य ऊर्जा संसाधनों का भी प्रयोग करना चाहिए। हमें सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, जैविक ऊर्जा, अवशिष्ट पदार्थ जनित ऊर्जा के उपयोग की भी जरूरत है, ठीक है। ये जो ऊर्जा के हैं इन्हें बोला जाता है गैर परंपरागत साधन कहलाते हैं। ये क्या करते हैं, भारत धूप, जल तथा जीवभार साधनों में समृद्ध है। हमारा जो भारत है वो धूप, जल और जीवभार साधनों में समृद्ध है। भारत में नवीकरण योग्य ऊर्जा संसाधनों के विकास हेतु बृहत कार्यक्रम भी चलाए जा रहे हैं, ठीक है। मतलब बड़े-बड़े कार्यक्रम जो है वो चलाए जा रहे हैं। आगे देखिए हम बात करते हैं तो देखिए जो पहला हमारा है, पहला हमारा क्या है गैर परंपरागत ऊर्जा का साधन, तो पहला हमारा जो साधन है अगर बात करेंगे परमाणु अथवा आणविक ऊर्जा के बारे में। परमाणु और आणविक ऊर्जा की बात करें तो परमाणु अथवा आणविक ऊर्जा अणुओं की संरचना को बदलने से प्राप्त की जाती है।
इसका उपयोग विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करने में किया जाता है। यूरेनियम और थोरियम जो झारखंड और राजस्थान की अरावली पर्वत श्रृंखला में पाए जाते हैं का प्रयोग परमाणु अथवा आणविक ऊर्जा के उत्पादन में किया जाता है। केरल में मिलने वाली जो मोनाजाइट रेत है, ठीक है, वहां पर थोरियम की मात्रा पाई जाती है। केरल में मिलने वाली मोनाजाइट रेत में भी थोरियम की जो मात्रा है वो क्या होती है, पाई जाती है। वहीं पे हम आगे बात करें सौर ऊर्जा की, तो सौर ऊर्जा भारत एक जो है उष्ण कटिबंधीय देश है। भारत क्या है, एक उष्ण कटिबंधीय देश है, कटिबंधीय देश है। यहाँ सौर ऊर्जा के दोहन की असीम संभावनाएं हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या है, सौर ऊर्जा की जो दोहन की है वो असीम संभावनाएं हैं। फोटोवोल्टाइक प्रौद्योगिकी द्वारा धूप को सीधे विद्युत में परिवर्तित किया जाता है। यहाँ पे किसके द्वारा धूप को सीधे विद्युत में परिवर्तित किया जाता है, तो ये जो मेन यहाँ पे भूमिका निभाता है उसको बोलते हैं फोटोवोल्टाइक प्रौद्योगिकी। फोटोवोल्टाइक जो प्रौद्योगिकी होती है इसी के कारण धूप को सीधे विद्युत में परिवर्तित किया जाता है। सौर ऊर्जा के प्रयोग से ग्रामीण घरों में उपलों तथा लकड़ी पर निर्भरता को न्यूनतम किया जा सकेगा। अगर हम सौर ऊर्जा का प्रयोग करेंगे तो सौर ऊर्जा के प्रयोग से जो ग्रामीण घर हैं, जो गांव के घर हैं, वहाँ पर उपलों मतलब कंडों और लकड़ी पर जो लोग निर्भर हैं उन्हें न्यूनतम कर दिया जाएगा। फलस्वरूप ये पर्यावरण संरक्षण में योगदान देगा और कृषि में भी खाद्य की पर्याप्त आपूर्ति होगी। इससे पर्यावरण संरक्षण में भी सुधार होगा और कृषि में भी इसकी जो पूर्ति होगी वो भी होगी, ठीक है। आगे अगर बात करें तो देखिए फिगर आपको दिख रहा होगा, यहाँ देखिए सौर ऊर्जा जो लगी हुई है दिखाई पड़ रही है सौर ऊर्जा, और यहाँ से क्या किया जाता है, यहाँ से सौर ऊर्जा जो संचालित इलेक्ट्रॉनिक दुग्ध परीक्षण उपकरण है, मतलब यहाँ से जो सौर ऊर्जा लगाई गई है और सौर ऊर्जा सौर ऊर्जा से यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉनिक प्रयोग की जा रही है उसके द्वारा हम क्या करते हैं, दूध का परीक्षण कर सकते हैं। ये परीक्षण उपकरण है, ठीक है। तो ये किससे संचालित है, ये सौर ऊर्जा से ही संचालित है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आगे दूसरा है हमारा पवन ऊर्जा, ठीक है। सौर ऊर्जा के बाद जो दूसरा संसाधन है हमारा वो क्या है, पवन ऊर्जा। अगर पवन ऊर्जा की हम बात करें तो भारत में पवन ऊर्जा के उत्पादन की महान संभावनाएं हैं। भारत में पवन ऊर्जा फार्म के विशालतम पेटी जो है वो तमिलनाडु में नगर नागरकोइल से मदुरई, कहाँ तक अवस्थित है ये, नागरकोइल से मदुरई तक अवस्थित है। इसके अतिरिक्त आंध्र प्रदेश, कर्नाटक गुजरात, केरल, महाराष्ट्र तथा लक्षद्वीप में भी महत्वपूर्ण पवन ऊर्जा फार्म है। नागरकोइल और जैस, जैसलमेर जो देश है, मतलब प्रदेश है, ठीक है, नागरकोइल और जैस, जैसलमेर जो जिला है, ठीक है, देश नहीं है, ठीक है, जैसलमेर जो जिला है वो पवन ऊर्जा के प्रभावी प्रयोग के लिए जाने जाते हैं। देखिए ये इस तरह से पवन चक्की है, पवन चक्की का फिगर है ये, इस तरह से ये जो पवन चक्की चलाई जाती है, ठीक है। ये पवन चक्की कहाँ की है, तो ये कहाँ पर लगी हुई है, ये लगी हुई है नागरकोइल स्थान पर। आगे अगर अगले साधन की बात करें तो अगला जो हमारा इम्पोर्टेंट साधन है परंपरागत, जो गैर परंपरागत है, वो है बायोगैस। बायोगैस ग्रामीण इलाकों में झाड़ियों, कृषि अपशिष्ट, पशुओं और मानव जनित अपशिष्ट के उपयोग से, मानव जनित अपशिष्ट के उपयोग से घरेलू उपभोग हेतु बायोगैस उत्पन्न की जाती है। जैविक पदार्थों के अपघटन, जैविक पदार्थों के अपघटन से गैस उत्पन्न होती है, जिसकी तापीय क्षमता मिट्टी के तेल, उपलों व चारकोल की अपेक्षा अधिक होती है। बायोगैस संयंत्र नगरपालिका, सहकारिता तथा निजी स्तर पर लगाए जाते हैं। पशुओं का गोबर प्रयोग करने वाले संयंत्र ग्रामीण भारत में गोबर गैस प्लांट के नाम से जाने जाते हैं। ये किसानों को दो प्रकार से लाभान्वित करते हैं, एक ऊर्जा के रूप में और दूसरा उन्नत प्रकार के उर्वरक के रूप में। बायोगैस अब तक पशुओं के गोबर का प्रयोग करने में सबसे दक्ष है। जो बायोगैस है वो अब तक पशुओं के गोबर का प्रयोग सबसे अधिक करने में दक्ष है। ये उर्वरक की गुणवत्ता को बढ़ाता है और उपलों और लकड़ी को जलाने से होने वाले वृक्षों के नुकसान को भी रोकता है। बायोगैस संयंत्र होता है वो इस तरह से होता है, दिखाई पड़ रहा है, ये तीन संयंत्र लगे हुए हैं। ये बायोगैस का संयंत्र है, इस तरह से जो बायोगैस का संयंत्र ये लगाए जाते हैं। आगे बात करें तो दूसरी आगे जो हमारी है वो है हमारी ज्वारी ऊर्जा। ज्वारी ऊर्जा के बा-, बारे में बात करें तो ये महासागरीय तरंगों का प्रयोग विद्युत उत्पादन के लिए किया जा सकता है। सकरी खाड़ी के आर पार बाढ़ द्वारा बनाकर बांध बनाए जाते हैं। उच्च ज्वार में इस सकरी जो खाड़ी नुमा प्रवेश द्वार होता है, इस द्वार से पानी भीतर भर जाता है और द्वार बंद होने पर बांध में ही रह जाता है। बांध द्वार के बाहर ज्वार उतरने पर बांध के पानी को इसी रास्ते द्वारा इसी रास्ते से पाइप द्वारा समुद्र की तरफ बहाया जाता है और इसे ऊर्जा उत्पादक टरबाइन की ओर ले जाया जाता है। अगर ज्वारीय ऊर्जा की बात करें तो भारत में ये खंभात की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी तथा पश्चिमी तट पर गुजरात में और पश्चिम बंगाल में सुंदरवन क्षेत्र में गंगा के डेल्टा में ज्वारीय तरंगों तथा ऊर्जा उत्पन्न करने की आदर्श दशाएं उपस्थित हैं। कहाँ पर उपस्थित है? पश्चिम बंगाल में सुंदरवन क्षेत्र में गंगा के डेल्टा में ज्वारीय तरंगे जो हैं वो ऊर्जा उत्पन्न करने की आदर्श दशाएं उपस्थित करती हैं या उपस्थित हैं आदर्श दशाएं यहाँ पे। अगली है हमारी भूतापीय ऊर्जा। भूतापीय ऊर्जा की बात करें तो ये पृथ्वी के आंतरिक भागों से ताप का प्रयोग करती है और उत्पन्न होती है। तो जो भूतापीय ऊर्जा है ये पृथ्वी के आंतरिक भागों से ताप का प्रयोग कर उत्पन्न की जाने वाली विद्युत को भूतापीय ऊर्जा कहते हैं। अगली हेडिंग के बारे में बात करें तो अगली हेडिंग है हमारा ऊर्जा संसाधनों का संरक्षण। किस प्रकार से हम ऊर्जा संसाधनों का संरक्षण करें उसके बारे में भी हमें पढ़ना है। तो देखिए, आर्थिक विकास के लिए जो ऊर्जा है एक महत्वपूर्ण, एक आधारभूत आवश्यकता भी है। राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था के प्रत्येक सेक्टर, कृषि, उद्योग, परिवहन, वाणिज्य और घरेलू आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए ऊर्जा के निवेश की आवश्यकता है। स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात क्रियान्वित आर्थिक विकास की योजनाओं को चालू रखने के लिए भी ऊर्जा की बड़ी मात्रा की आवश्यकता थी। फलस्वरूप पूरे देश में ऊर्जा के सभी प्रकारों का उपभोग भी धीरे-धीरे बढ़ रहा है। इसलिए हमें ऊर्जा का संरक्षण पर विशेष ध्यान देना होगा और ऊर्जा संरक्षण को ऊर्जा संरक्षण को प्रभावी रूप से इसे क्या हो, करना होगा, संरक्षण देना होगा, मतलब ऊर्जा का संरक्षण करना होगा।
देखिए, अभी हमने कुछ बेसिक जो पूरा चैप्टर था उसके बारे में अध्ययन किया था। अब हम कुछ क्वेश्चन के बारे में भी पढ़ लेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन पढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है, धात्विक तथा अधात्विक खनिजों में अंतर स्पष्ट कीजिए। अभी आपको पढ़ाया गया है धात्विक खनिज और अधात्विक खनिजों के बारे में, तो अभी उनका क्या करना है, इनका अंतर इनमें बताना है। तो अंतर बताना है कि धात्विक खनिज और अधात्विक खनिज किस प्रकार से होते हैं। तो देखिए अंतर इनके बारे में पढ़ लेते हैं। जो धात्विक खनिज होता है वो कैसा होता है, धात्विक खनिज को पिघलाया जा सकता है। तो धात्विक खनिज जो है वो उनको क्या किया जा सकता है, पिघलाया जा सकता है ताकि इनसे नए उत्पाद बनाए जा सके। लेकिन जो अधात्विक खनिज होते हैं इन्हें पिघलाकर नए उत्पाद नहीं बनाए जा सकते हैं। इनसे इन्हें पिघलाकर क्या किया जा सकता है, नए उत्पाद नहीं बनाए जा सकते हैं। दूसरी अगर बात करें तो धात्विक खनिज जो होते हैं ये प्रायः सख्त होते हैं और इनमें अपनी चमक होती है, ठीक है। लेकिन जो अधात्विक खनिज होती हैं ये सख्त और चमकदार नहीं होते हैं। धात्विक खनिज की अगर तीसरी बारे में बात करेंगे तो धात्विक खनिज इनकी जो चादरें होती हैं और छड़ें होती हैं बनाई जा सकती हैं। धात्विक खनिजों की चादरें और छड़ें बनाई जा सकती हैं, लेकिन अधात्विक खनिजों की चादरें और छड़ें नहीं बनाई जा सकती हैं। धात्विक खनिज मुख्यतः आग्नेय तथा रूपांतरित शैलों में पाए जाते हैं, लेकिन जो अधात्विक खनिज मुख्यतः होते हैं परतदार शैलों में पाए जाते हैं। धात्विक खनिज की बात करें तो धात्विक खनिज दबाव डालने पर टूटते नहीं हैं, लेकिन जो अधात्विक खनिज होते हैं इनमें अगर हम दबाव डाल दें तो ये टुकड़ों में बदल जाते हैं, ठीक है। अगर धात्विक खनिजों के उदाहरण के बारे में बात करें तो अभी आपको पढ़ाया गया था कि जो धात्विक खनिज होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। तो धात्विक खनिज होते हैं लोहा, मैंगनीज, तांबा, चांदी, एल्युमिनियम, टीन आदि। लेकिन जो अधात्विक खनिज होते हैं वो होते हैं कोयला, नमक, सल्फर, हीरा, जिप्सम, चूने का पत्थर। ये हमारे होते हैं अधात्विक खनिज और ये हमारे क्या होते हैं, धात्विक खनिज। चलिए आगे हम बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, इसके बारे में पढ़ चुके हैं, विस्तार से हमने अध्ययन भी किया है कि लौह अयस्क के महत्व तथा भारत में इसके वितरण का वर्णन कीजिए। इसका हमने विस्तार से अध्ययन किया है कि जो लौह अयस्क होता है एक आधारभूत खनिज है, ये औद्योगिक विकास की रीढ़ भी है और भारत उच्च कोटि के लोहांश युक्त लौह अयस्क में धनी भी है। इनकी मुख्य पेटियां जो है वो चार प्रकार की हैं, हमने इसके बारे में पढ़ा है, ठीक है। तो देखिए बात करते हैं, इसमें केवल दो ही पेटियों की बात की गई है। तो पहली जो पेटी है वो उड़ीसा झारखंड पेटी, उड़ीसा में उच्च कोटि का जो हेमेटाइट किस्म का लौह अयस्क होता है, यह मयूरभंज और केंदुझर जिलों में बादाम पहाड़ खदानों से निकाला जाता है। दूसरी अगर बात करें तो झारखंड में सिंहभूम जिले में गुआ और नोमामुंडी से हेमेटाइट अयस्क का खनन होता है। ये सब हम पीछे पढ़ चुके हैं। दूसरी पेटी हमारी थी दुर्ग बस्तर और चंद्रपुर पेटी। ये पेटी महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ में पाई जाती है। छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में बेलाडीला पहाड़ियों में अति उत्तम कोटि का जो हेमेटाइट होता है वो प्राप्त होता है, जिसमें इस गुणवत्ता के चौदह जमा होते हैं। ठीक है, आगे बात करें कि अभ्रक किस रूप में पाया जाता है, इसकी विशेषताएं, प्रयोग और उत्पादक क्षेत्रों का उल्लेख करना है। प्रश्न नंबर तीसरा है हमारा। अगर हम अभ्रक की बात करें तो जो अभ्रक होता है ये प्लेटों अथवा पत्रण क्रम में पाया जाता है, ये भी हम पीछे पढ़ चुके हैं। इन इसका जो चादरों में विपाटन होता है वो आसानी से हो सकता है। ये परतें इतनी बारीक होती हैं कि एक हजार परतें कुछ सेंटीमीटर ऊंचाई में समाहित हो सकती हैं। अभ्रक पारदर्शी काले, हरे, लाल, पीले, भूरे रंग का भी हो सकता है। ये सर्वोच्च परावैद्युत शक्ति, ऊर्जा ह्रास का निम्न गुणांक, विस्वादन के गुण और अन्य वोल्टेज की प्रतिरोधकता वाला भी होता। इसकी विशेषताओं के कारण ये विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक उद्योगों में भी प्रयोग किया जाता है। अभ्रक के निक्षेप छोटा नागपुर पठार के उत्तरी पठारी किनारों पर है। बिहार, झारखंड की कोडरमा, गया, हजारीबाग पेटी, राजस्थान में अजमेर के आसपास तथा आंध्र प्रदेश की नेल्लोर पेटी में अभ्रक के उत्पादक क्षेत्र हैं। आगे अगर अगले क्वेश्चन की बात करें हम तो अगला क्वेश्चन हमारा लघुत्तरीय प्रश्न है। लघुत्तरीय प्रश्न में बात करें पहले क्वेश्चन की तो पहला प्रश्न है हमारा, खनिजों का संरक्षण क्यों आवश्यक है और खनिजों के संरक्षण की किन्हीं तीन विधियों की व्याख्या कीजिए। तो देखिए खनिजों का संरक्षण क्यों आवश्यक है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो खनिजों का संरक्षण आवश्यक है क्योंकि यदि खनिज पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध ना हो तो औद्योगिकरण एक मतलब औद्योगिकीकरण जो है वो एक आर्थिक विकास की जो औद्योगिकरण के आर्थिक विकास जो होता है उसकी गति क्या होगी, रुक जाएगी। दूसरी अगर बात करें तो खनिज समाप्त होने वाले पदार्थ हैं तथा सीमित मात्रा में उपलब्ध भी हैं। खनिजों के संरक्षण के लिए निम्नलिखित विधियां अपनाई जानी चाहिए। पहली, खनिजों के संरक्षण के निम्नलिखित विधियाँ हैं। पहली, खनन तकनीकों में सुधार किया जाना चाहिए। दूसरी, खनिजों को पुनर्उपयोग के योग्य भी बनाया जाइए। और तीसरी, हल्के किस्म के खनिजों के प्रयोग की विधियाँ विकसित की जा। आगे अगर बात करें तो इन्हें विकसित की जानी चाहिए ये विधियाँ। और चौथा नंबर यहीं पे है, दुर्लभ खनिजों की जगह गैर परंपरागत स्रोतों का पता करना चाहिए। आगे अगर नंबर की बात करें तो खनिज संसाधनों के नए भंडार की भी खोज करनी चाहिए। दूसरा हमारा लघुत्तरीय जो प्रश्न है वो है एंथ्रासाइट और बिटुमिनस कोयले में क्या अंतर, अंतर स्पष्ट करना है एंथ्रासाइट और बिटुमिनस कोयले में। तो चलिए अंतर देख लेते हैं। एंथ्रासाइट जो कोयला है यह सर्वोत्तम कोटि का कोयला है, और बिटुमिनस कोयले की बात करें तो ये एंथ्रासाइट एंथ्रासाइट जो कोयला है ये सर्वोत्तम कोटि का कोयला है, और जो बिटुमिनस कोयला है ये एंथ्रासाइट के बाद बिटुमिनस कोयले का स्थान लेता है। मतलब बिटु, जो बिटुमिनस कोयला है ये एंथ्रेसाइट के बाद दूसरे नंबर का कोयला है। ठीक है, अगर एंथ्रेसाइट कोयले के दूसरे नंबर में बात करें तो इसमें कार्बन की मात्रा 90 से पंचानवे परसेंट तक होती है, मतलब 90 से पंचानवे परसेंट तक मात्रा होती है कार्बन की इसमें। अगर बिटे अगर बिटुमिनस कोयले की बात करें तो बिटुमिनस कोयले में 60 से 80 परसेंट मात्रा होती है कार्बन की। आगे बात करें तीसरे नंबर की तो बिटुमिनस की अपेक्षा जो एंथ्रासाइट कोयला होता है इसका उपयोग कम होता है। ठीक है, लेकिन जो बिटुमिनस कोयला है जो दूसरा स्थान है जिसका, उसका उपयोग व्यापक रूप से अधिक होता है। ठीक है, अगर हम एंथ्रेसाइट कोयले की बात करें तो एंथ्रासाइट जो कोयला है ये जम्मू कश्मीर में पाया जाता है, और जो बिटुमिनस कोयला है ये झारखंड, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़ व मध्य प्रदेश में पाया जाता है। भारत में अगले क्वेश्चन की बात करें तो भारत में सौर ऊर्जा का भविष्य उज्जवल है क्यों, इसके बारे में पूछा गया है कि भारत में सौर ऊर्जा का जो भविष्य उज्जवल क्यों है। तो देखिए भारत एक उष्णकटिबंधीय देश है इसलिए उज्जवल है, और भारत प्रदूषण रहित भी है। ठीक है, ये एक करणीय स्रोत है और निम्न वर्ग के लोग आसानी से इसका लाभ उठा सकते हैं, इसलिए जो सौर ऊर्जा का भविष्य भारत में उज्जवल है। खनन, अगले क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन है खनन उद्योग को घातक उद्योग क्यों कहा जाता है। देखिए अभी हम पढ़ चुके हैं उद्योग के बारे में, तो खनन उद्योग को घातक उद्योग क्यों कहा जाए इसके बारे में पढ़ चुके हैं। अब इसे क्वेश्चन में हम, हम पढ़ते हैं। तो देखिए जो इस उद्योग से श्रमिकों के स्वास्थ्य और पर्यावरण पर बहुत खराब प्रभाव पड़ता है। ठीक है, इसलिए इसे घातक उद्योग भी कहा जाता है। अगर यहाँ हम बात करें तो देखिए लगातार धूल व हानिकारक धुएं में सांस लेना पड़ता है, ठीक है, मजदूरों को, श्रमिकों को। और श्रमिक श्रमिकों को फेफड़ों से संबंधित यहाँ पे बीमारियां भी हो जाती हैं। खदानों में पानी भर जाने या आग लग जाने से श्रमिकों में डर बना रहता है। तीस चौथी बात करें तो कई बार खदानों की छत के गिर जाने से उन्हें अपनी जान गंवानी पड़ती है। और पांचवी बात यहाँ पे बोले कि खनन क्यों है, जो मतलब कि घातक क्यों है, तो देखिए पांचवा अगर कारण देखें तो खनन के कारण नदियों का जो जल होता है वो भी प्रदूषित हो जाता है और भूमि और मिट्टी का भी अपक्षय हो जाता है, इसलिए खनन उद्योग को घातक उद्योग भी कहा जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे पूछा गया है कि आ, हम ऊर्जा का संरक्षण किस प्रकार से कर सकते हैं। तो देखिए ऊर्जा को संरक्षण मतलब ऊर्जा का आ, किस प्रकार से उसको सुरक्षित कर सकते हैं। तो देखिए पहली जो प्रकार है कि हम अगर ज़रूरत ना हो हमें तो हम बिजली को क्या कर देंगे, बंद कर देना चाहिए। अगर ज़रूरत ना हो बिजली की तो हमें उसको बंद कर देना चाहिए और सार्वजनिक वाहन का उपयोग करना चाहिए, ठीक है। दूसरा, तीसरा, परंपरागत ऊर्जा के स्रोत सीमित हैं, इनका प्रयोग बड़े ध्यान से करना चाहिए। चौथी बात करें तो नवीकरणीय साधनों का प्रयोग करना चाहिए और विद्युत बचत करने वाले उपकरणों का भी प्रयोग करना चाहिए। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है हमारा, लौह और अलौह खनिज में अंतर स्पष्ट कीजिए। ये भी हम पढ़ चुके हैं विस्तार से, लेकिन अंतर देख लेते हैं, दो ही अंतर हैं। लौह खनिज की अगर बात करें तो जिसमें लोहे का अंश होता है और इसमें लौह अयस्क, मैग्नीज, निकिल और कोबाल्ट शामिल होते हैं। अलौह अलौह खनिज की बात करेंगे जिसमें लोहे का अंश कोई अंश नहीं होता है, जैसे तांबा, जस्ता, सीसा, बॉक्साइट आदि, ठीक है, ये अलौह खनिज के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है तापीय विद्युत और जल विद्युत में क्या अंतर है। तो तापीय विद्युत की अगर बात करें तो यह विद्युत कोयले, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस के प्रयोग में पैदा की जाती है और दूसरा इसका स्थायी स्रोत नहीं है। और तीसरी बात करें तो प्रदूषण मुक्त नहीं है, ये तापीय विद्युत प्रदूषण मुक्त भी नहीं है। तीस अगर अगर हम जल विद्युत के बारे में बात करेंगे तो जल विद्युत उत्पादन गिरते हुए जल की शक्ति का प्रयोग करके टरबाइन को चलाने से होता है। दूसरी बात करें जल विद्युत स्थायी स्रोत है और ये जल जो है ये प्रदूषण मुक्त भी है। ये अंतर है जल विद्युत और ताप विद्युत में।
अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो अगला क्वेश्चन है हमारा कि किस राज्य में निम्नलिखित पाए जाते हैं। जो पहला है, पहला है कि मथुरा तेल परिष्करणशाला, दूसरी है परिष्करणशाला, दूसरी है रावत भाट भाटा जो है वो नाभिकीय शक्ति संयंत्र, तीसरी है राउरकेला लौह और इस्पात केंद्र। देखिए पहली जो मथुरा तेल परिष्करणशाला है वो उत्तर प्रदेश में है, दूसरी रावत भाटा नाभिकीय जो संयंत्र है ये है राजस्थान में कोटा के निकट, और तीसरी जो है राउरकेला ये लोहा और इस्पात केंद्र है, ये है उड़ीसा में। ठीक है, देखिए आगे हम लघुत्तरीय प्रश्न भी पढ़ चुके हैं, अब हम पढ़ेंगे अति लघुत्तरीय प्रश्न। अति लघुत्तरीय प्रश्नों की बात करें तो पहला जो प्रश्न है वो क्या है, ऊर्जा के तीन गैर परंपरागत स्रोतों के नाम लिखिए। तो पहला पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा और तीसरा ज्वारीय ऊर्जा। दूसरा क्वेश्चन है भारत का सबसे बड़ा सौर संयंत्र जो है वो कहाँ पर है? तो सबसे बड़ा जो भारत का सौर संयंत्र है वो गुजरात के भुज के पास माधोपुर में है। अगले क्वेश्चन की बात करें कि भारत के चार महत्वपूर्ण लौह अयस्क उत्पादक राज्यों के नाम बताइए। तो पहला छत्तीसगढ़, दूसरा झारखंड, तीसरा उड़ीसा और चौथा कर्नाटक। ये चार लौह अयस्क उत्पादक राज्य हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है भारत के चार महत्वपूर्ण मैग्नीज अयस्क उत्पादक राज्यों के नाम लिखिए। कर्नाटक, उड़ीसा, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र चार उत्पादक राज्य हैं जो मैग्नीज अयस्क का उत्पादन करते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या है देखिए, अगला क्वेश्चन है भूवैज्ञानिक किस आधार पर खनिजों का वर्गीकरण करते हैं? तो भूवैज्ञानिक खनिजों के विविध रंग, कठोरता, चमक, घनत्व और विविध क्रिस्टलों के आधार पर उनका वर्गीकरण करते हैं। खनिज के बारे में आगे बात करें कि खनिज कहाँ पर पाए जाते हैं, तो खनिज अयस्कों में पाए जाते हैं। अयस्क में अवयवों या तत्वों का मिश्रण का संचयन होता है, उसी में खनिज पाए जाते हैं। आगे सेवन नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं तो भारत में तांबा किन राज्यों में पाया जाता है? सबसे पहले राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में, कर्नाटक में और महाराष्ट्र राज्यों में तांबा पाया जाता है। ये अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, तो अगला क्वेश्चन है चूना पत्थर के क्या उपयोग है। चूना पत्थर का अगर पहला उपयोग देखें तो चूना पत्थर का उपयोग मुख्यतः जहां पर किया जाता है वो मुख्यतः किया जाता है सीमेंट उद्योग में। ठीक है, और इसका उपयोग लोहे के प्रगलन तथा रासायनिक उद्योगों में भी किया जाता है। अब चलते हैं हम कुछ बहुविकल्पी प्रश्नों को पढ़ लेते हैं। पहला बहुविकल्पी प्रश्न हमारा क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा खनिज अपक्षयित पदार्थ के अवशिष्ट भार को त्यागता हुआ चट्टानों के अपघटन से बनता है? तो कौन सा बनता है? ये बनता है हमारा बॉक्साइट। ठीक है, बॉक्साइट जो है वो अपशिष्ट भार को त्यागता हुआ चट्टानों के अपघटन से बनता है। आगे दूसरे क्वेश्चन की अगर बात करें तो दूसरा क्वेश्चन है, झारखंड में स्थित कोडरमा जो है निम्नलिखित में से किस खनिज का अग्रणी उत्पादक है? तो ये जो कोडरमा है ये अभ्रक का उत्पादक राज्य है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो निम्नलिखित चट्टानों में से किस चट्टान के स्तरों में खनिजों का निक्षेपण और संचयन होता है? तो तलछटी चट्टानों, ठीक है, तलछटी चट्टानों में के स्तरों और खनिजों का जो निक्षेपण और संचयन होता है। अगला क्वेश्चन हमारा कि मोनाजाइट जो रेत है उसमें निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है? तो मोनाजाइट रेत है, इसमें पाया जाता है मुख्य रूप से थोरियम खनिज पाया जाता है। ठीक है, तो चलिए जो हमारी आज की क्लास होती है वो यहीं पे होती है फिनिश। ठीक है, अगली क्लास में जो हम पढ़ेंगे तो अगली क्लास में हम क्या पढ़ेंगे? अगली क्लास में हम पढ़ेंगे जो अगला चैप्टर है हमारा, ठीक है, जो परिवहन से संबंधित है, मतलब यातायात से संबंधित है, इस तरह के जो संसाधन है उनसे संबंधित है। तो अगले क्लास में चैप्टर सिक्स हम पढ़ेंगे। चलिए यहीं से क्लास हमारी क्या होती है फिनिश।